हेलो अब्रिवन दिस इस पूरु जूंत्रिया आज हम सरकारु वारी पट्टा साउर्थ इंजियन मूबी है महिज बावू की इस मूबी का पूरा डिस्क्राइब करेंगे कि इस मूबी में फर्स्ट सीन से लेके लाट्स तक क्या-क्या होता है ठीक है तो चलिए तानी सुरू करते हैं कहानी की सुरूआत होती है एक फैमिली में पती पतनी और उनका एक लड़का होता है जो पती जो होता है वो लोन लेता है वो लोन टाइम से नहीं चुका पाता है तो वो वैंक से रुकेस्ट करने जाता है कि प्लीज आप हमें कुछ टाइम और दे दीजिए जिससे को पती पतनी दोनों इस तरह में सोच रहे होते हैं कि यार क्या किया जाए कैसे लौन चुकाया जाए तो दोनों सला मश्वारा करते हैं और दोनों जो है वो फासी के फंदे से लटक जाते हैं और लड़का जो होता है वो चुप-चाप सो रहा होता उसे कुछ पता नहीं होता कहानी में दिखाते हैं कि उसका पिता मरने से पहले एक चिट्टी लिखके जाता है कि मतलब मेरे से एक करजा नहीं चुक पा रहा है इसलिए मैं जो है सोसाइट कर रहा हूँ सुबह गर की नीलामी के लिए बैंक ओफिशल्स और कोड के करमचारी आ जाते हैं और गर की नीलामी की प्रिक्रिया जो है वो सुरू कर देते हैं और उन्हें गर से बाहर जाना पड़ता है और वो लोग वहां से अपने एक अंकल के साथ वहां से चला जाता है अंकल सेहर में आके उस लड़के का दाखिला एक हुश्टल में करा देता है जहां उसकी अच्छे से पढ़ाई हो सके और जो है अच्छा बविश राप्त कर सके वो लड़का जो होता है वो एक रुपे का जो सिक्का होता है वो अपनी गर्दन पर टेंटू बनबा लेता हो से और फिर यहां से उसके बाद मूवी की स्टार्टिंग होती है में स्टार्टिंग एंड वहीं दूसरा पहलू इस फिल्म की इरवेन कीर्थी सुरेस एक बिगडियो यौलाद एक रहीज बाप की बिगडियो यौलाद होती है जिसकी सुरुवात जुए खेलते हुए दिखाया गया है महीज बावू इसमें एक लौन देने वाली कंपनी चलाते हैं कीर्थी सुरेस के पास पैसे जुए में हार जाने के कारण वो क्या करती है कि महीज बावू को अपनी बातों में फसाने की कोसिस करती है जिससे कि उससे पैसे एड सके किसूर और महिस बाबू दोनों मिलकर के कंपनी चलाते हैं किसूर जो है महिस बाबू का असिस्टेंट होता है अगले सीन में कीर्थी सुरेश सती सावित्री बनके एकदम अच्छी डिसेंट बनके महिस बाबू के पास आती है लॉन लेने के लिए कि मुझे पैसो की बहुत ज़्यादा जरुत है तो आप मुझे लॉन दे दीजी और महिस बाबू जो है वो अपना पर्सनल तरीके से उसको लॉन दे देता है पैसे देने के बाद जब कीर्थी सुरेश चली जाती है तो मैज बाबू उसका पीछा करता है लेकिन पीछा इतना गंध्या तरीके से करता है कि जिसकी हद नहीं साइड में कीर्थी सुरेश की कार जा रही होती है और रेड लाइट होती है तो वो भी बाइक को उसकी जिस्ट बगल में रोग लेता है कि जो है ये इसका पीछा कर रहा है अगले सीन में मैज बाबू कीर्थी सुरेश को मेसेज करता है तो उधर से जो है कीर्थी सुरेश का भी रिपलाई आता है तो मैज बाबू खुस हो जाता है और मन इमन उसके ख्वाबा में खोता रहता है उसके बाद उन दोनों का मिलना जुलाल चलता रहता है और वो कीरती सुरेज जो है मैस बाबू से पैसे एड़ती रहती है एक दिन मैस बाबू को पता चल जाता है कि ये कोई सिती साथी सती सावित्री औरत नहीं है बलकि ये तो बहुत बिगड़ी हुई लड़की है जो की जुवे खेलती है लॉन लेती है जुवे खेलती है और मेरे बरूसे का फैदा उटा रही है अगले सीन में मैस बाबू और किसोर जो है वो उस लड़की से पैसा लेने के लिए चल देते है महिज वावू किस होर से बोलता है कि मुझे नहीं पता इस लड़की से पैसे लो अभी कि अभी और हमें यहां से निकलना है हमें इसे कोई बात नहीं करने और ना इसके बारे मिल्कुल भी कुस हमें सोच रहा है तो किसोर उस लड़की से बोलता है कि हमारे पैसे बापस करो और चलो यहां से निकलो और अभी के अभी हमें पैसे चाहिए बापस हमें नहीं पता कुछ भी लड़की का दिमाग खराब हो जाता है कि यार क्या क्या चाया और ये कहां बसट फैल गई ऐसा क्या हो गया कि इन्हें सब कुछ पता चल गया इन्हें तो कुछ में नहीं पता चलना चाया था तो तबी क्या होता है कि बहुत ज़्यादा बात बिगड़ जाती है तो कीरती सुरेज जो है वो किसोर में थपड मार देती है महिस का दिमाग खराब हो जाता है और महिस बावु जो है लड़की में चबा के थपड देते हैं खीच के बुरी तरह लड़की एक दम लालताती हो जाती है तो वो अपने बाप को फौन करती है तो पता चलता है कि बाप उसका बहुत रसूपदार है, बहुत जदा पैसे बालो और पहुंचा हुआ आदमी है, तो दो मिनट में वो जो है, वहाँ पर पुलिस बेज देता है, वहाँ पर यूएस में, और उनके अरेश्ट होने की नौबात हो जाती है, लेकिन वहाँ से चल लेकिन कोई भी कारवाई किये विना, वो सीन आगे कोई सीन नी होता है, और वो जो है, अपनी अपनी लाइव जीने लग जाते है, तो येस प्लिस कर गया रही थी वहाँ, उसके बाद अगला सीन होता है, कि महेज वावो मियामी इंटरनेशनल एरपोर्ट जो है, वहाँ प जब वो एरपोर्ट पर बैठा हुआ होता है, अपनी फ्लैट का बीट कर रहा होता है, तो वहाँ एक औरत को देखता है, जो बहुत ज़्यादा परिशान थी, एक आदमी भी वहाँ उससे कुछ दमगी बगर देखे गया था, और वो औरत जो है, बहुत ज़्यादा परिश तो मःजवाँ बोलते हैं के और कम बजट बता हो, तो पर एतने कम बजट मे तो फिर मेरा ही घर आएगा, 50-100 रुपे में तो मःजवाँ बोलते हैं कोई नहीं चलेगा तुमारा गर और वह उससे अपनी घर ले जाता है, उसके घर के पास में उसे वह अंकल मिलते हैं, जि एक एंकल में वही महेस हो जिन्हों ने आप में मेरी बच्वन में हेल्प की थी उसके बाद अगले शीन में महेस बावु जो है कीरती सुरेश के पिता से मिलने जाते हैं और उसे बोलते हैं कि आपकी बीटी ने मेरे से 10,000 डॉलर जो है युएस में लिये थे तो आप मुझे वह वापस कर दीजी और मुझे युएस से वापस जाना है युएस वापस जाना है तो कीरती सुरेश के पिता बोलते हैं कि तुम 10,000 डॉलर के लिए यहां पर आयो तो महें जबाव बोलते हैं कि अगर मेरे एक रुपे भी होता तो भी मैं ने छोड़ता यह तो 10,000 डॉलर रुपे दे दीजी और मैं याँ से चला जाओंगा तो कीर्दी सुरेस का पिता उसे बोलता है कि देखो तुम्हें पैसे तो नहीं मिलेंगे लेकिन हाँ तुम मेरी बेटी से माफी माफी कर देती है तो मैं तुम्हें यहां से जिंदा जाने दूँगा वरना तुम यहां नहीं थोगे तब तक मैं आपको रोज परिसिंद करता है अगले दिन महीस्पाव कीरती सुरेश के पिता को कौने अगले सीन में बाहर उसकी आंटी बाहर वीट कर रही होती हैं क्योंकि उसके पती खाना लेकर नहीं गए होते हैं तो महीज बाबु बोलता है कि आप मुझे दे दीजी है मैं अंकल को खाना पहुचा देता हूँ जब महीज बाबु अंकल को खाना पहुचाने जाते हैं तो देखते हैं को शिक्यूर्टी गाड का काम कर रहे हैं बोलते हैं कि पैंसल से मेरा गुजर बसारत नहीं हो पाता क्योंकि यह घर का है उसका एमाहि मुझे बरनी होती है तुम्हारी आंटी जो बीमार रहती है तो उसका खर्चा बगरा जो होता है इस वह से मुझे एक्ष्टा जॉब करनी पड़ रही है अगले सीन में कीर्थी सुरीस के पिता ने महीज बाबू को मारने के लिए कुछ गुंडे हायर के हुए होते हैं वे गुंडे मच्वारे टाइप के होते हैं जो बीच पर महीज बाबू को मारने की कोसिस करते हैं बे महीज बाबू को पकड़ने के लिए उसके उपर जाल फैकते हैं जब महीज बाबू जाल में फस जाता है तो उसके बाद वो उसकी पिटाई वगरा सुरू करना श्टार्ट कर देते हैं लेकिन जैसा कि आप सब को पता ही है कि साउथ इंडियन फिल्म हैं तो हीरो तो चाहिए उतना कम इतनी बुरी आलत हो जाती है और जब उसको मार पीट के एकदम भी होस कर देते हैं या फिर मार देते हैं उसके बाद कीरती सुरेश के सामना करने के लिए मचलियों को नहीं बेजा करते हैं आसार का मछलियों से सामना हो गया और सारी मछलिया खतम हो गई किवाद अगले शीन में महेजब़ावोच मेडिया के सामने चले जाते हैं और सबसे बोलते हैं कि केर्टी सुरेस्स के पिता जो है उन्होंने मेरा दस हजार डॉलर रुपे अफ़िछार लिया मेरे से और मेरे पैसों को बापस नहीं कर रहे हैं और मैंने बहुत सारी कोशे से की उनसे बापस करवाने के लिए कि बापस नहीं कर रहे हैं तो किरपया करके आप मेरी मदद कीजिए कि मेरे पैसे बापस कर दें